बड़े रुत्मे के लोगों पर आप बात क्यों कर रही हैं? अध्यक जी मैं कहना चाहती हूं, रुत्मा जितना बड़ा, अपराद उतना ज्यादा, रुत्मा जितना बड़ा, सजा उतनी ज्यादा मिननी चाहिए. किसी व्यक्ति का रुत्मा, उसके बचाव की ढाल बनने के बज़ाए, उसके सजा का कारण बनना चाहिए. अध्यक जी मीत कहती है, कि छोटे व्यक्ति बारा किये गए बड़े अपराद को भी ख्षमा किया जा सकता है, लेकिन बड़े पदों पर बेटे हुए व्यक्ति बारा किये गए छोटे अपराद को भी ख्षमा नहीं किया जाना चाहिए, उसको सजा मिलनी चाहिए. और यहां तो सुप्रीम कोट के तीन सदस्ये पैनल ने उन्हें इंडाइट किया है, अपनी रिपोर्ट में लिखा है, इसलिए चाहिए तो ये था, नेतिक्ता का तकाज़ा था, कि जस्टिस गांगुली जैसे ही आरोप लगा था, तभी त्याग पत्र देते, लेकिन कम से क ये रिपोर्ट आने के बाद को त्याग पत्र देते, लेकिन ढीट बनकर वो अपने पत्र बैठे हुए हैं, इसलिए मैं आपके माध्यम से पूरे सदन की भावनाव को व्यक्त करते हुए कहना चाहती हूं, जस्टिस गांगुली को तुरंत अपने पत्र से त्याग पत्र चाहिए, नहीं तो उनको तुरंत हटा देना चाहिए, एक खण भी वो अपने पदबर बने रहने के अधिकारी नहीं है, और यह यौन उत्वीरं की घटलाएं, जो आए दिन हमें शर्वसार करती हैं, लगबद हर दिन, अध्यक्षी मैं दोहराती हूं, लगबद हर दिन इ इस मारत आप पता चल सके, कि अगर बड़ा नहीं बच सकता, तो छोटा बिसको नहीं बच सकता, इसे जस्टिस गामड़ी से जाक्मत देने की मांग करती हूं, और नहीं तो उनको तुरंत बरखास्त करने की मांग करती हूं, बहुत बहुत धन्यवादू